सुब विचार, जीवन में कुछ भी अस्थाई नहीं होता, इसलिए सोयम को अधिक तनाव ग्रस्त न करें, क्योंकि परिस्थीतियां चाहे कितनी भी खराब क्यों न हो, बदलती जरूर है। नमस्कार, मैं हूँ डाक्टर छोटे लानगुपता, असिस्टर प्रोफेसर, विभागाध्यक्ष, हिंदी विभाग, जमनीलल महावी द्याले, हाजी पुर्वै साली। आज के हिंदी क्लास में कभी सुमित्रा नंदन पंत की कभीता ताज का भवार्थ सहित ब्याख्या करूंगा। अब आप ध्याल से सुने, प्रकृति के सुकुमार कभी सुमित्रा नंदन पंत छायवादी कभियों में एक प्रमुक अस्तम्भकार है। उनकी कभीता ताज मनवतावादी संबेदना के प्रति समर्पित है। पर्शुराम सुकल विरही ने लिखा है। पंत जी के जीवन दर्शन की परीधी का केंदर बिंदू मनवतावाद है। प्रकृति, सौंदर्ज, भौतिकवाद, मार्सवाद, राश्टितावाद, गांधिवाद, अदैतु दर्शन और आध्यात्मिक्ता, आदि विचार धराओं की सुकृति और विरोधी विचार दर्शन में पंत जी का मनवतावाद और मानो कल्यान की भावना ही क्रिया सील है कवीता ताज, कभी सुमित्रा नंद पंत जी द्वारा रचित, एक उत्क्रिष्ट कवीता है इस कवीता के माध्यम से कभी उन लोगों पर ब्यांग करते हैं, जो मरे हुए को अमर बनाने के लिए पूजा करते हैं आज तक ताज महल को खुबसूरत इमारत और सिल्प का एक अध्वुत नमूना माना जाता रहा है लेकिन पंत उसे एक नई द्रिष्टी से देखते हैं ताज महल को मिर्तु का परतीक, एक समाधी या कबर के तौर पर देखते हैं ताज निर्मान के कारणों को उचित ना मान कर कभी अपना विचार व्यात करते हैं मिर्तक के लिए संगमर्मर की इतनी भव्य और बहमुल इमारत बनाई गई है जबकि संसार भर में जिन्दा लोगों के पास रहने के लिए घर तक नहीं है जिवित लोगों का जिवन कुरूप और भद्दा है मिर्तकों को सजाया जा रहा है कभी का मानना है कि मुर्दा लोगों को मुर्दों के बीच में ही रहने देना चाहिए और जिवित लोगों को हर परकार से मदद कर आगे बढ़ाना चाहिए कभी का मानना है कि जब संसार में रहने वाले जीवित लोगों का जीवन बिश्वरा और दुखी है निर्जीव जर चेतन हीन परा हो ऐसे समय में मिर्टु के पीछे इतना बरा ब्याय और पानी की तरह पैसा बहाना बिल्कुल न्याज संगत और उचित नहीं है कभी का मानना है कि इस संसार में सबसे सुन्दर मानो है कभी को आश्चर्ज होता है यह संसार जब कर्म कुलाहल एवं दुख दर्द से आहत पिरित भावनाओं से भारा हुआ है तब इनके करह को उपेक्षित करके अपार्थिव पूजन करना किसी की मौत के बाद उसकी इस मिर्ति के लिए ताज का निर्मान करना ब्यार्थ है ताज अनुपम है अदिवतिय है लेकिन यह समाने लोगों के लिए इसकी उपादियता क्या है कुछ भी नहीं कभी ताज को पूजिवाद, सामंतवाद एवं समराज्यवाद का प्रतीक मानता है समराज्यवाद अपने बिलास्पून जीवन के लिए धन बैभावी कठा करता है इसके लिए उसे आम लोगों का सोशन भी करना परता है कभी कहता है कि सोव को हम रूप, रंग, एवं आदर वा शम्मान तो करते है लेकिन मनुष्य को सोव के कुछ सी धाचे में ढालने के लिए मजबूर करते है यह कहा का न्याय है यह ताज मिर्त आदर्सों का प्रतीक है जो जुग-जुग से मानो जाती को मों में अंधा की हुए है भूख, दूख, दर्द एवं पीरा से आहत मानो जाती आज पतन की और उन्मक है वैसी इस्थिती में जुग-जुग से यह ताज मिर्त आदर्सों का प्रतीक बढ़ा हुआ है इस परकार के रूढियों एवं ब्रीतियों का खंडन करना होगा हम जीवन का संदेश भूल गए है मानो जाती का कल्यान रूढियों को जोरने में नहीं तोरने में है कभी सुमित्रा नंदन पंत कभी ताज के माध्यम से यह शंदेश देना चाहते हैं कि मानो को आज स्वयम ही नए समाज का निर्मान करना होगा जिसमें मनुस्य मनुस्य के प्रती आदर वशंमान का भावनी में दित करे कंदे से कंदा मिलाकर राश्ट निर्मान में अपनी सहभागिता बढ़ाए